नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोग का स्टेडी ग्लोस पर आज हम लोग एक आपको नियम समझाने वाले हैं उस नियम का नाम है law of attraction अगर आज पूरे विश्व में देखें तो पूरे विश्व के अंदर अगर कोई attraction का आकरशन का केंदर है तो वो है आपकी पावर रिसेंटली क्या हुआ है उसके बारे में आप लोग को बतायता हूँ UNSC की जो सेकरिटी काउंसिल है UNSC मतलब युनाइटेट नेशन सेकरिटी काउंसिल उसकी अंदर रशिया को एक महीने के लिए प्रेसिडेंसी मिली है और युक देशों ने उनके साथ युद्ध करने का वादा किया था कि हम आपको नाटों के अंदर शामिल कर लेंगे आज वही देश जो है वह मिलकर रूस को UNSC के अंदर मेंबर्शिप दे रहे हैं एक महीने के लिए मिल चुकी है देखते हैं कि रिसेंटली हुआ क्या है जिसको लेक अगर जैलेंस की जो है वो इतना गुसा हो गए और आप लोगों के लिए एक सबसे गजब की एक छोटी सी में कहानी जो है बताना चाहूंगा देखी क्या है अगर हम लोग पूरे विश्व में देखे या हम लोग अपनी सोसाइटी में देखे या आपके फ्रेंड सरकल में देख लीजिए या आपकी परिवार में देख लीजिए सबसे ज़्यादा जो अट्रेक्ट करती है लोगों को वो होती है पावर आप लोगों ने यूट्यूब पे कई सारे शॉट्स देखे होंगे कि निता जी आ रहे हैं कि विधायक साहब आ गए हैं आप उनसे मिलने के लिए बड़ा आतुर रहते हैं बीसी के लिए पूरा का पूरा खेल जो है वो किसका है पावर का है और लोओ आफ अट्रेक्शन कहता क्या है कि जिस व्यक्ति के पास में पावर है उसकी तरफ सभी लोग जो है वो खिच चले जाते हैं यही है रश्या के साथ में आज रश् रश्या को नहीं मिल पाती क्योंकि अभी रश्या के ऊपर कितने सारे वार क्राइम के आरोप लगी थे और खास बात यह है कि जब रश्या को लाश्ट येर निकि 2022 में जब यह वार हुआ था उस समय भी रश्या की पास में यूएनसी की प्रेसिदेंसी थी तो यूएनसी का जो काम है उसकी ऊपर ही सवाल या निशान खड़ा हो गया है जैलेंस की ने यहां तक कह दिया है कि वह यूएनसी जो है इसको भंग कर दो इसको डाइल्यूट कर दो खतम कर दो कोई काम नहीं इसका क्योंकि जब रश्या को ही इसकी प्रेसिदेंसी मिल चुकी है तो चलिए जानते हैं इस लक्चेर के अंदर क्या है देखिए रश्या जो है वो एक बार पहले वापस से प्रेसिदेंट बन चुका है यू एनसी का यूनेटेड नेशन सेक्रेटी काउंसिल का यूक्रेन हैस बीन कंटिनियूसली अपोजिंग रश्या प्रेसिदेंसी फॉर लाश्ट यूने सी के जितनी भी मेंबर हैं टोटल 15 मेंबर्स हैं वह 15 मेंबर एक-एक मन्त के लिए अपनी प्रेसिदेंसी जो है समढ़ते हैं लेकिन एता इक मन्त में ऐसा क्या कर जाते हैं वो लोग चलता है पाच ज़ो है वह पर्मानेंकेंबर है और तस ज़ोáticas टॉर्मेंड मिमबर हैं एक इक साइकलिक के तोर पर एक-एक महीने की प्रैसिटेंसी को मिलती है अब देखिए कि अब अपरेल मन्त की जो प्रेसिडेंसी और रॉश्या के पास में चली गई है और रॉश्या बिकें प्रेसिडेंट of the UNSA in February – प्ररवरी लश्ट यह समय युद्ध हुआ से बाइल एंगवल और डाउट सेशन के साथ में यह एंजी आइटी पढ़ाई गई है काफी अच्छा है और आप लोग एंजी आइटी स्कोड का यूज करके 25% डिसकाउंट जो है वो भी ले सकते हैं ठीक है सबसे पहले में आप को यूएं की बारे में बताता हूं यूएं जो है उसकी इसकी हैं सबसे पहले गरते हैं हम लोग ऑनसे सबसाइब करने वाले हैं Security Council के बारे में कि यह क्या है सबसे पहले देखिए कि UNSC जो है वह वाकई में है क्या इसके बारे में जान लेते हैं कि United Nations Security Council में कुल 15 देश जो हैं सदश्य देश हैं इसमें अमेरिका रशिया फ्रांस ब्रिटेन और चाइना यह क्या है इसके पर्मनेंट मेंबर हैं वहीं 10 देश जो है वो इसके नॉन पर्मनेंट मेंबर होते हैं अब यह नॉन पर्मनेंट मेंबर्शिप जो है वो हमेशा गैर इस्थाई सदश्यों को दो साल के लिए यहां पर नॉन पर्मनेंट मेंबर्शिप दी जाती है भारत अब तक आठ बार इ स्थाइस अदश्यों के लिए चुनाव करवाती हैं मतलब हर साल जो है जो दस नॉन पर्मनेंट मेंबर हैं उन में से पांच के लिए एलेक्शन करवाई जाते हैं और दो साल के लिए उनको वह अपॉंडमेंट जो है वह मिल जाती है लेकिन हम लोग यूए ने से की चांती और सुरक्षा सुनेश्चित करने की जिम्मेदारी होती है कि पूरे विश्व के अंदर वो इस चीज़ को कुछ सेंक्शन्स लगा दे जैसे वेनेश्वाला की साथ में हुआ था ठीक है सन्युक्त राष्ट सुरक्षा परिश्चत की अद्रक्षत हर महीने अल्फाबैटिकल ओडर में मिलती है अल्फाबैटिकल मतलब यह होता है अल्फाबैटिकल ओडर इस तरीके से जो है उसको डिसाइड किया जाता है अब भारत जो है वो आठ बार यूएन सेक्रेटी कांसिल के अंदर जो है नॉन पर्मानेंट मेंबर बन चुका है अगर हम लोग बात करें 1950, 1951, 1967, 1972, 77, 84, 91, 2011 और 2021 और 22 के लिए तो दिस वो टेरिजनों को लेकर मुद्दा उठाये था वैसे ही मुद्दे जो है वो यहाँ पर उठाये जाते हैं ठीक है तो यह आप लोग को ध्यान रखना है अब भारत यूएनसी का स्थाई मेंबर जो है क्यों नहीं बन पाता है इसका सबसे बड़ा कारण है कि जितने भी पर् करती है और इसमें सबसे बड़ा जो है वो चाइना हमारे लिए रोडा बना हुआ है चाइना यह चाहता ही नहीं है कि भारत जो है वो पर्मनेंट मेंबर्शिप के अंदर जाए क्योंकि चाइना हमेशा अपना वीटो पावर का यूज कर लेता है और पांच मेंसे एक देश ने भी अगर वीटो पावर का यूज कर लिया है तो फिर सदश्चिता नहीं मिल पाती है चीन के लावा फ्रांस अमेरिका रूस ब्रिटेन भारत को जो है वो पर्मनेंट मेंबर बनाने के लिए सहमती जता जो के हैं लेकिन चाइना जो है इसका विरोध करता है अब बेसिक ठोड़ा और होना चाहिए कि जैसे अफरीका जैसे देश हैं उनका प्रत्नेद्व तो बहुत कम है ठीक है यूएनसी में विकासी देशों का प्रत्नेद्व कम है लेकिन सथाई सदश्य नहीं चाहते कि इसमें किसी तरह का बदलाव हो जितने भी डेवलपिंग नेशंस हैं उनका वहाँ पर representation बहुत कम है दूसरी देश को वीटो पावर मिले हैं भारत के अलावा जापान जर्मनी ब्राजिल यूने जो है यून सेक्रेटी काउंसिल में स्थाई member बनने की और वो भी प्रयास कर रहे हैं कि उनको भी जो है वो presidency मिल जाए मतलब वहाँ पर जो है permanent membership उनक क्या करता है ठीक है आप लोग मुझे comment section में ये बताइएगा कि विजय लक्ष्मी पंडित आप लोग जानते होंगे विजय लक्ष्मी पंडित के बारे में वो UN के अंदर कौन से session को जो है संबोजित कर चुकी है ठीक है मुझे आप लोग comment section में जरूर बताएगा आप सब्सक्राइब करना चाहिए तो चलिए मिलते हम लोग नेक्स सेशन में तब तक धन्यवाद थैंक यू जय हिंद